नमस्कार लीला में आपका स्वागत है सबकी जिन्दगी में ऐसा समय जरूर आता है जब आप किसी को पैसे उधार दे देते हैं उधार लेते वक्त व्यक्ति बड़ा अच्छा देखता है लेकिन जब पैसे वापस करने की बारी आती है तो वो पहचानना भी बंद कर देता है अगर आप भी ऐसी ही किसी मुसीबत में फसे हैं और अपना उधार का पैसा वापस पाना चाहते हैं तो ये टिप्स आज माईए विवाद से बचे जब आप अपना पैसा वापस मागे तो कोशिश करें की बात बिना जगडे के निपट जाए किस्तो का दे ओफर आप उसे जज करें कि क्या वापस वो आपके पैसे लोटाने की इस्थिती में है या नहीं यदि उसकी इस्थिती जैन्विन है तो आप उसे किष्टों में पैसे लोटाने का ओफर दे सकते हैं परिवार का ले सहारा पैसे वापसी के लिए आप उसके और अपने परिवार का सहयोग भी ले सकते हैं सोशल मीडिया का करें यूज अगर परिवार वाला तरीका काम ना करे तो आप सोशल मीडिया का इस्तमाल कर सकते हैं आप पब्लिकली कह सकते हैं कि आपने इन्हें पैसे उधार दिये हैं और अब इनसे आपको पैसे वापस लेने हैं अब ले लीगल स्टैप इसके बाद भी अगर पैसा वापस नहीं मिले तो आप कानूनी मदद ले सकते हैं लेकिन इसके लिए आपको कुछ सबूत पेश करने होते हैं जैसे पैसा देते वक्त कोई साक्षी है या कोई पेपर है जिस पर उधार लेने और देने की बात लिखी गई है इसके आधार पर आप पहले IPC की धारा 420 के तहट थाने में धोखा धड़ी की शिकायत दर्ज कर सकते हैं आप इस आधार पर कोट में केज भी कर सकते हैं इस इस्थती में उसे जेल जाने की नौबत आ सकती है या फिर उसको आपके पैसे लोटाने ही होते हैं तो ये थे कुछ चिप्स जिनके द्वारा आप अपना उधार दिया गया पैसा वापस ले सकते हैं इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बैल आइकन पैस करना ना भूज़ें